हेलो दोस्तों, welcome to मंत्रा। मेरा नाम है अमरिंद्र कुमार। सो गाइस, इस वीडियो में आप जानेंगे कि आप अपने एडसेंस के अंदर identity verification कैसे करेंगे। वैसे इस टॉपिक पर आपको ऑलरेडी बहुत सारे वीडियो देखने को मिल जाएंगे, बट ये वीडियो कुछ खास होने वाला क्योंकि इस वीडियो में आपको लाइव करके दिखाऊंगा किस तरीके से आप अपने एडसेंस के अंदर identity verification सक्सेसफुल कंप्लीट करा पाएंगे। दोस्तों, जब भी एडसेंस के अंदर identity verification कराते हैं तो आपको काफ़ी अलर्ट रहने की आवश्यकता है, क्योंकि अगर आप थोड़ा सा भी मिस्टेक करते हैं तो एडसेंस के अंदर टेक एक्शन का जो ऑप्शन है ये हाइड हो जाता है, यानी गायब हो जाता है। इसके बदले आपको यहाँ पर लर्न मोर शो होने लगेगा। तो काफ़ी केयरफुली आपको इस identity verification वाले प्रोसेस को करना है। तो किस तरीके से आप ये सारा प्रोसेस करेंगे, सारा चीज़ इस वीडियो में आपको बताऊंगा। तो इसके लिए इस वीडियो में आप बने रहिए और इस वीडियो को शुरू करने से पहले इस वीडियो को आप अभी लाइक कर दीजिए और आप इस चैनल पहली बार चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। और इसके रिगार्डिंग कुछ भी आपको प्रॉब्लम होती है तो आप हमसे इंस्टाग्राम पर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। इंस्टाग्राम का लिंक इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन में मिलेगा और आप चाहें तो हमसे व्हाट्सएप पर भी कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। व्हाट्सएप नंबर इस वीडियो में आपको कहीं भी एक बार शो हो जाएगा। So let's start the video. So guys, AdSense में identity verification करना काफ़ी इजी प्रोसेस है अगर आप इसे सही तरीके से करते हैं तो। तो आप अपने फ़ोन में क्रोम ब्राउज़र ओपन करके डेस्कटॉप मोड में अपने एडसेंस को ओपन कर लीजिएगा। सारा इंटरफेस कुछ इस तरीके से दिखेगा। या आपके पास पीसी या लैपटॉप है तो सारा प्रोसेस आप पीसी या लैपटॉप से भी कर लेंगे। आपको अपने एडसेंस के अंदर लॉगिन हो जाने के बाद आपके एडसेंस में यहाँ पर कुछ इस तरीके से होम पेज दिखेगा। आपको यहाँ पर टोटल बैलेंस दिख जाएगा। अभी इस एडसेंस में जीरो बैलेंस है, बट इनके चैनल में टेन डॉलर से ज़्यादा अर्निंग हो गई, इस कारण से यहाँ पर इनको identity verification का ऑप्शन मिला है। तो identity verification का ऑप्शन कैसे मिलता है इसको चेक करने के लिए आप अपने जीमेल के अंदर आएंगे, जिससे आपका एडसेंस है। तो कुछ इस तरीके से आपको एक मेल भी रिसीव हो जाता है। देखिए यहाँ पर इनको 14 अगस्त को ही ये मेल रिसीव हो गया है। इनको यहीं पर वेरीफाई नाउ का ऑप्शन मिला है, यहाँ पर क्लिक करके भी ये identity verification कर सकते हैं। बट आप यहाँ से मत करिएगा, आप सीधे अपने एडसेंस के अंदर आइएगा। एडसेंस के अंदर आने के बाद आपको यहाँ पर पेमेंट्स पर क्लिक करना है, फिर आपको verification चेक पर क्लिक करना है और verification चेक पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर verification वाला पेज आपके सामने ओपन हो जाएगा। और देखिए यहाँ पर जो है ना identity verification needs attention आपको दिख जाएगा और फिर यहाँ पर आपको टेक एक्शन दिख रहा है। तो मैंने पहले ही बताया कि ये टेक एक्शन बहुत ही कॉस्टली है भाई। अगर एक बार ये गायब हो गया तो फिर आपका पूरा का पूरा एडसेंस ही बेकार हो जाएगा, क्योंकि कोई भी डॉक्यूमेंट अपलोड करने का ऑप्शन नहीं रहेगा। इसके अलावा देखिए आपको यहाँ पर नोटिफिकेशन में भी शो हो जाएगा। गो टू पेमेंट्स पर क्लिक करेंगे तो घुमा फिर आकर आपको यही पेज पर ले आएगा। तो यहाँ पर क्लिक करके आपको identity verification करना है। तो identity verification करने के लिए आप यहाँ टेक एक्शन पर क्लिक करेंगे और टेक एक्शन पर क्लिक करने के बाद आपके सामने ये वाला पेज ओपन हो जाएगा और यहाँ पर आपको लिखा हुआ provide some info about yourself to continue और यहाँ पर वेरीफाई नाउ लिखा हुआ है, तो आपको वेरीफाई नाउ पर क्लिक करना है।
और वेरीफाई नाउ पर क्लिक होने के बाद आपको यहाँ पर एक पॉपअप ओपन हो जाएगा और इस पॉपअप में आपको कुछ डिटेल भी रहेगा जिसमें आपको यहाँ पर इसे रीड करना है। और रीड करने के बाद देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है किस किस डॉक्यूमेंट से आप identity verification कर सकते हैं। तो यहाँ पर driver licence, passport, PAN card, voter ID card, इन चार डॉक्यूमेंट से ही identity verification होता है और आधार कार्ड से identity verification नहीं होता है। चारों डॉक्यूमेंट में से किसी एक डॉक्यूमेंट को आप रेडी कर लीजिएगा। जिस भी डॉक्यूमेंट से आपको identity verification करना है उस डॉक्यूमेंट का ओरिजिनल कॉपी का आप अपने फ़ोन में फ़ोटो क्लिक कर लीजिएगा और वो डॉक्यूमेंट का जो भी फ़ोटो क्लिक करेंगे वो विजिबल होना चाहिए, यानी कि अच्छे से दिखना चाहिए, और बैक और फ्रंट दोनों का फ़ोटो क्लिक कर लीजिएगा। तो और उसके बाद आपको स्टार्ट verification पर क्लिक करना है। verification पर क्लिक करने के बाद अब आपको verification प्रोसेस स्टार्ट हो गया है। आपको यहाँ पर लीगल नेम सेलेक्ट करना है। तो लीगल नेम आपका एडसेंस में जो भी नेम रहेगा ऑटोमेटिक सेलेक्ट हो जाएगा। इसके बाद नीचे आपको सेलेक्ट your ID लिखा हुआ है, तो आप अपनी आईडी सेलेक्ट करिएगा। यहाँ पर थोड़ा सा हम पेज को छोटा कर देते हैं। देखिए यहाँ पर आपको अपनी आईडी में सीधा सीधा मेंशन कर दिया गया कि driver licence, passport, PAN card, voter ID card. तो यहाँ पर मैं पैन कार्ड से identity verification करने वाला हूँ और आपको रिकमेंड करता हूँ कि आप भी पैन कार्ड से ही identity verification करिएगा, जल्दी से identity verification हो जाता है क्योंकि पैन कार्ड पर डिटेल बहुत ही कम होता है। तो आप यहाँ पैन कार्ड सेलेक्ट कर लीजिएगा या जो भी डॉक्यूमेंट से करना चाहते हैं उस डॉक्यूमेंट को यहाँ पर सेलेक्ट कर लीजिएगा। सेलेक्ट करने के बाद देखिए यहाँ पर उस डॉक्यूमेंट को अपलोड करने का यहाँ पर ऑप्शन आ गया। तो मैंने पहले ही बताया कि आपको अच्छे तरीके से उस डॉक्यूमेंट को फ़ोटो क्लिक करके और क्रॉप करके साइज़ बनाकर रख लेना है। आपको उस फोटो का साइज़ छः एम बी से ज़्यादा नहीं रखना है। तो यहाँ पर मैं डॉक्यूमेंट जल्दी से अपलोड कर लेता हूँ और यहाँ पर बैक ऑफ आईडी अपलोड हो जाने के बाद यहाँ पर नेक्स्ट का ऑप्शन है, तो आपको यहाँ नेक्स्ट पर क्लिक करना है। करने के बाद यहाँ पर सेकंड नंबर में इंटर your address का ऑप्शन आ गया। तो आप जैसे ही यहाँ पर क्लिक करेंगे आपका जो भी एड्रेस रहेगा ऑटोमेटिक यहाँ पर फिल हो जाएगा। और उसके बाद नीचे में आपको देखिए सबमिट का ऑप्शन दिख रहा है, तो सबमिट का तो सबमिट करने से पहले यहाँ पर अगर आप एड्रेस में कुछ चाहे तो और भी ऐड कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैं सबमिट करता हूँ। सबमिट करने के बाद आपको 30 सेकंड से लेकर और एक मिनट तक का वेट करना है। उसके बाद यहाँ पर आपका identity verification कंप्लीट हो जाएगा। तो दोस्तों इस तरीके से आप अपने एडसेंस के अंदर identity verification करेंगे तो तुरंत ही आपका identity verification कंप्लीट हो जाएगा। तो दोस्तों आशा करते हैं आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। तो इस वीडियो को आप लाइक करके जाइए और आप इस चैनल पहली बार आए हैं तो चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखिए। Good bye.